नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, अब से ठीक तीन महीने पहले मैंने आपको BRICS Currency के बारे में खबर दी थी, जिसमें मैंने बताया था कि बात ये चल रही है कि जो ब्रिक्स देश है, यानी कि ब्राजील, रूस, भारत, चीन और साउथ अफ्रीका, ये सारे देश मिलकर एक कॉमन करेंसी बनाएँगे, यानी कि एक ऐसी मुद्रा होगी जिसे सभी देश मिलकर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में इस्तेमाल करेंगे। और इस करेंसी का मकसद था अमेरिकी डॉलर का जो पूरी दुनिया में प्रभुत्व है, जो एकाधिकार है, उसे तोड़ना, अमेरिकी डॉलर की डोमिनेंस को पूरी तरीके से तबाह करना। लेकिन अब से तीन महीने पहले तक ये बातें सिर्फ कागजी थी, किसी को यकीन नहीं था कि ये सारे देश मिलकर ऐसा काम भी कर सकते हैं। लेकिन पिछले तीन महीनों में बहुत कुछ हुआ है, जैसे कि ब्राजील के राष्ट्रपति लूला डिसिल्वा ने अमेरिका के जबरदस्त प्रेशर को दरकिनार करते हुए ये बयान दिया है कि बिल्कुल ब्रिक्स देशों को एक कॉमन करेंसी बनानी चाहिए ताकि अमेरिकी डॉलर को चैलेंज दिया जा सके, और इसके लिए ब्राजील पूरी तरीके से तैयार है, यानी कि ब्राजील तैयार हो गया। दूसरा देश तैयार हो गया था रूस। रूस पिछले तीन महीनों से लगातार ही इस बात को लेकर पुश कर रहा है कि ब्रिक्स देशों को खुद की कॉमन करेंसी बनानी चाहिए। तीसरा देश चीन भी तैयार है, वो भी ये करेंसी बनाने के लिए पूरी तरीके से रेडी हैं। इतना ही नहीं, स्क्रीन पर आप देखिए, कल ही रिपोर्ट निकलकर सामने आई है कि दुनिया के करीबन इकतालीस छोटे और बड़े देश BRICS Currency को पहले ही दिन एक्सेप्ट करने को भी तैयार हैं। जी हाँ, इकतालीस ऐसे देश तैयार हो चुके हैं जो अमेरिकी डॉलर को छोड़कर ब्रिक्स को एक्सेप्ट करेंगे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में, यानी कि ये बनने से पहले ही सुपर हिट है। लेकिन क्या ये सब कुछ इतना आसान है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर इतना आसान होता तो ये BRICS Currency चीन और रूस बना चुके होते, इकतालीस देश व्यापार करना शुरू कर चुके होते, तो फिर अब तक ये बना क्यों नहीं? इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि रूस चीन को पता है इस बात का कि जब तक भारत इसमें सपोर्ट नहीं देगा, BRICS Currency बनाने का कोई भी फायदा नहीं है। और भारत क्या BRICS Currency में शामिल होगा, क्या इसे सपोर्ट करेगा, इसको लेकर आज भारत ने इसके समर्थक और विरोधी देशों को अपना फैसला बता भी दिया है। जी हाँ, और ये फैसला किसी और ने नहीं, भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने सुनाया है। और क्या है ये फैसला, खुद आप उनसे ही सुन लीजिए।
There is no idea of a BRICS currency, if I understood your point rightly, that currencies, to my mind, will remain very much a national, uh, national issue for a long time to come.
जी हाँ, कल रात हुए एक सम्मेलन में एस जयशंकर जी से BRICS Currency के बारे में सवाल पूछा गया और जैसा कि आपने वीडियो में देखा, उन्होंने खुले तौर पर कह दिया कि BRICS Currency जैसा कोई भी आइडिया नहीं है और ना ही ये होने वाला है। साथ ही एस जयशंकर जी ने यह भी बता दिया कि जो ये करेंसी का मैटर है, ये हर कंट्री के खुद के हिसाब से जैसे चलता आया है आज तक, आगे लंबे समय तक ऐसे ही चलने वाला है। यानी कि BRICS Currency जैसी कोई भी चीज भारत फिलहाल एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है। और भारत का ये बयान पश्चिमी देश और अमेरिका के लिए बांचे खिला देने वाला है। वहीं चीन और रूस के लिए रुला देने वाला है। इसका कारण यह है कि भारतीय सपोर्ट के बिना BRICS Currency एक कागज के टुकड़े से ज्यादा कुछ भी नहीं है, कोई इसकी वैल्यू नहीं है। हालांकि आप कहोगे कि ऐसा कैसे कह सकते हो भाई, चीन दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, रूसी अर्थव्यवस्था भी ठीक ठाक सी है, इसके अलावा कुछ छोटे मोटे देशों की सपोर्ट और है इसे, यानी कि जो इसकी सपोर्ट है वो ठीक ठाक है, बहुत बड़ी अर्थव्यवस्थाएं इसे सपोर्ट कर रही हैं। और सबसे बड़ी बात, इकतालीस देश इसे एक्सेप्ट करने को ऑलरेडी तैयार हैं। तो फिर ऐसा कैसे कि बिना भारतीय सपोर्ट के इसके बनने के कोई चांस नहीं है? तो इसका कारण ये है कि जो ये इकतालीस देश सपोर्ट करने को तैयार है ना, ये सारे वो देश हैं जो रूस और चीन के खेमे से आते हैं, जैसे कि पाकिस्तान, ईरान, कोंगो वगैरह और कुछ और दर्जन भर अफ्रीकी देश और कुछ तीन चार मिडिल ईस्ट के देश शामिल हैं। यानी कि ये पहले से ही अमेरिका के दुश्मन हैं। दूसरी बड़ी बात आप ये देखिए कि ये सभी इकतालीस देश पहले से ही चीनी करेंसी युआन में ज्यादा व्यापार करते हैं, क्योंकि ये ऐसे देश होते हैं कि अमेरिकी दुश्मनी के कारण इन पर आर्थिक प्रतिबंध लगा दिए जाते हैं, यानी कि अमेरिका इन्हें अपनी करेंसी यानी कि डॉलर इस्तेमाल करने भी नहीं देता। इसीलिए अगर ये देश कहें कि हम डॉलर छोड़कर BRICS Currency को एक्सेप्ट करेंगे तो इससे डॉलर पर कोई भी खास फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि ये लोग पहले से ही डॉलर ना के बराबर इस्तेमाल करते हैं। दूसरी बड़ी बात यह है कि इस समय जितने भी देशों ने BRICS Currency बनाने को लेकर बातचीत करी है, यानी कि ब्राजील हो गया, रूस हो गया, चीन हो गया और पाकिस्तान जैसे देश, ये सारे के सारे एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं इस वक्त। और अगर ये आपस में कोई करेंसी लॉन्च करते हैं तो उसकी कोई रेलेवेंस नहीं है दुनिया भर में। लेकिन भारत जो इनके खेमे के बाहर का देश है, एक तरीके से आप ये भी कह सकते हैं कि एक ऐसा देश जो इस वक्त अमेरिका का सबसे करीबी देश माना जा रहा है, अगर वो BRICS Currency को सपोर्ट कर देता है तो उसी वक्त BRICS Currency एक ब्लॉकबस्टर साबित होगी पूरी दुनिया भर में, क्योंकि इससे दुनिया भर में यह भी फैलेगा कि सिर्फ चीन और रूस के खेमे के नहीं बल्कि अमेरिकी खेमे के देश भी डॉलर छोड़कर इस करेंसी का यूज कर रहे हैं। इसके अलावा भारत का व्यापार ऐसे बहुत से देशों के साथ है जो अमरीकी खेमे से आते हैं, वो भी इसका इस्तेमाल शुरू कर देंगे, यानी कि ये देखते ही देखते डॉलर को कड़ी टक्कर देगी। इसके अलावा भारत खुद आज की तारीख में तीन दशमलव सात ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था है और आने वाले डेढ़ साल में चार ट्रिलियन को हम पार कर जाएंगे और दुनिया की चौथी सबसे बड़ी आर्थिक सुपर पावर भी हम बन जाएंगे। अब आप खुद सोचिए कि जब भारत ऐसे मौके पर ब्रिक्स को सपोर्ट कर देगा तो आप खुद सोचिए कि BRICS Currency कितनी ज्यादा ताकतवर हो जाएगी। लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला, क्योंकि आपने विदेश मंत्री का बयान सुना, इस पर भारत विचार नहीं कर रहा है। लेकिन आप कहोगे कि भारत ने मना क्यों किया, तो इसके पीछे सबसे बड़ा कारण यह है कि BRICS Currency के आने से अमेरिकी डॉलर बहुत कमजोर होगा, इस बात में कोई भी शक नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ इसका सबसे बड़ा फायदा मिलेगा चीन को। चीन भारत समेत इन सभी देशों को अपने खेमे में खींच लाएगा और कहीं ना कहीं भारत को भी इस BRICS Currency पर निर्भर करके अपने पंजे में दबा लेगा। और इस वक्त भारत की प्राथमिकता यही है कि अमेरिकी डॉलर कमजोर हो या ना हो, चीन मजबूत नहीं होना चाहिए। अब आप मुझे खुद कमेंट करके बताइए कि क्या आप ये चाहते हैं कि एक तरफ अमेरिका कमजोर हो लेकिन दूसरी तरफ चीन भी मजबूत हो रहा हो? क्या भारत को ऐसा फैसला लेना चाहिए? कमेंट करके जरूर बताएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.